चाहे कितने ही महंगे skin care products use कर लो, चाहे कितने ही जाके skin के ट्रीटमेंट्स करा लो, लेकिन अगर आप ये six skin care habits follow कर रहे हो ना, तो ये आपकी skin को सिर्फ डैमेज ही नहीं करेंगी, बल्कि उस पर जो साइंस ऑफ ageing होते हैं जैसे कि फाइन लाइंस और रिंकल्स, वो भी एज से ज़्यादा अर्ली अपीयर होने शुरू हो जाएंगे। First worst skin care habit जो मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम follow कर रहे होते हैं वो ये होते हैं कि skin के ऊपर जो भी प्रोडक्ट अप्लाई करना है, चाहे वो मेकअप से रिलेटेड हो, चाहे वो skin care से रिलेटेड हो, उसको हम बिना उसका लेबल चेक किए बाय कर लेते हैं, यानी कि उसके क्या इंग्रेडिएंट्स हैं उनको हम पढ़ते नहीं हैं और हम उनको बाय कर लेते हैं। और जबकि ऐसे बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं ऐसे प्रोडक्ट्स में जो कि हमारे skin को ना over the period of time damage कर देते हैं। तो जब भी हमको कोई प्रोडक्ट अगर खरीदना है ना, हमको उसके बैक पे इंग्रेडिएंट्स चेक कर लेने चाहिए। मोस्ट ऑफ द टाइम हमको जो उसमें लिस्ट है वो ये चेक कर लेनी है कि उसमें अल्कोहल ना हो, उसमें पैराबेंस ना हो, उसमें ऑक्सीबेंजोन ना हो, टाल्क, फ्रेग्रेंसेस, फॉर्मल्डिहाइड जो कि फॉर्मालिन, ग्लायोक्सल एंड ब्रोनोपॉल नाम से इंग्रेडिएंट्स लिस्ट में एडेड होता है। साथ ही साथ और भी बहुत सारे हैवी मेटल्स जैसे कि लेड, मरकरी और जिंक, अगर ये सब चीज़ें इनमें से कोई भी इंग्रेडिएंट हम जो भी प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं अपनी skin के लिए उसमें है ना, तो उससे हमारी skin को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और इनमें से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि कार्सिनोजेनिक हैं, जिनको कि रिसर्च प्रूव कर चुकी हैं कि उनको कॉन्टिन्यूस यूज़ करने की वजह से हमारी skin कैंसर तक की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये इंग्रेडिएंट्स ना आप नोट डाउन करके रख लो। नेक्स्ट टाइम से जब भी आप कोई अपने skin पे अप्लाई करने वाला प्रोडक्ट बाय करने जाओ तो आपको उसमें चेक कर लेना एक बार कि कहीं इन सब केमिकल्स में से कोई केमिकल उस प्रोडक्ट के अंदर तो नहीं है। और हम कोशिश ये करेंगे जितना हो सके हम नेचुरल और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स यूज़ करें, लेकिन उनका भी हम लेबल ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स में ऑर्गेनिक मेंशन कर दिया जाता है एक मार्केटिंग स्टंट की तरह, लेकिन उनके अंदर भी यही हार्मफुल केमिकल्स एडेड होते हैं। दूसरी skin care हैबिट जिसको कि हम इग्नोर कर रहे होते हैं और वो हमारी skin को डैमेज करती चली जाती है, वो है मेकअप से रिलेटेड। मेकअप करना बुरा नहीं होता, मेकअप करना मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मेकअप से रिलेटेड भी ना तीन ऐसी Habits होती हैं जो हम follow कर रहे होते हैं जिनकी वजह से हमारी skin को नुकसान पहुंच रहा होता है, वो डैमेज हो रही होती है। सबसे पहला तो ये कि हम जिम में जाएं या फिर हम कहीं पे भी जा रहे हैं, योगा क्लासेस के लिए जा रहे हैं, वॉक के लिए जा रहे हैं, किसी भी तरह का वर्कआउट करने के लिए जब जा रहे हैं, उस टाइम पे अगर हम अपनी skin पे मेकअप अप्लाई करते हैं तो उससे क्या होता है कि हम वर्कआउट करेंगे, हमारी बॉडी में हीट प्रोड्यूस होगी, उसको कूल डाउन करने के लिए हमारी बॉडी क्या करती है, स्वेटिंग करना शुरू करती है। तो जब स्वेटिंग करने के लिए हमारे जो पोर्स होंगे वो क्लॉग्ड होंगे ना मेकअप से, तो उससे क्या होगा कि वो जो बैक्टीरिया और स्वेट है वो एक्यूमुलेट होकर रह जाएगा हमारे पोर्स में, जिसकी वजह से हमारी skin पे एक्ने की प्रॉब्लम होगी और कई तरह के skin के इन्फेक्शंस और रैशेस की भी प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए हमको एक तो वर्कआउट करते हुए किसी भी तरह का मेकअप अवॉइड करना चाहिए। दूसरा ये कि हमारे जो मेकअप के ब्रशेस हैं, जो कि हमारा आईलाइनर का ब्रश होता है, हमारा फाउंडेशन ब्रश हो गया, आई शेडो ब्रश हो गया, उनको ना हम कभी वॉश ही नहीं करते, कभी क्लीन ही नहीं करते हैं, उस पर डस्ट एक्यूमुलेट होती रहती है over the period of time, bacterias accumulate होते रहते हैं, जो कि बाद में जब हम उसको यूज़ करेंगे अपनी skin पे तो उससे भी हमारी skin पे कई तरह के इन्फेक्शंस हो सकते हैं। तो हमको टाइम टू टाइम हमारे जो मेकअप ब्रशेस है ना उनको क्लीन करते रहना चाहिए। थर्ड ये कि जो भी जब भी हम मेकअप अप्लाई करें अपनी skin पे, हमको उसको प्रॉपर तरीके से रिमूव करना है। सिर्फ अगर हम कोई माइसेलर वाटर लेकर अगर क्लीन कर लेते हैं या फिर हम मेकअप वाइप्स से क्लीन कर लेते हैं या फिर हमसे फेस वॉश से वॉश करके हमें लगता है कि मेकअप रिमूव हो गया, तो वो नहीं होता है। मेकअप रिमूव करने के लिए ना हमें हमेशा डबल क्लींजिंग करनी चाहिए। पहले हम किसी ऑयल बेस्ड क्लींजर से उसको अच्छे से रिमूव करें मेकअप को, या फिर अगर आप क्लींजिंग मिल्क यूज़ करते हो उससे आप क्लीन करो। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमको फोमिंग क्लींजर से, जो भी वाटर बेस्ड क्लींजर है उससे क्लीन करना होता है। तो जब हम डबल क्लींजिंग करते हैं तो अच्छे से हमारे जो पोर्स होते हैं वो क्लीन और फ्रेश हो जाते हैं। अगर हम उसको प्रॉपर क्लीन नहीं करते हैं तो मेकअप जो होता है वो हमारी skin के पोर्स के अंदर ही रह जाता है, जो कि धीरे धीरे हमारे skin के सेल्स को डैमेज करता है। तीसरी skin care हैबिट जिससे कि हम अपनी skin को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं वो होती है एक्सफोलिएशन से रिलेटेड। एक्सफोलिएशन का एक्चुअल मीनिंग ये होता है कि हमारे skin की जो अपर लेयर में जो सेल्स डैमेज हो चुके हैं उनको रिमूव करना, ताकि हमारे न्यू फ्रेश सेल्स अपीयर हो सके, जिससे कि हमारी skin फ्रेश अपीयर हो। लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा skin के एक्सफोलिएशन करते हैं, daily basis पे हम skin एक्सफोलिएट कर रहे होते हैं, या फिर हम बहुत हार्ड जो फिजिकल फॉर्म वाले स्क्रब्स होते हैं उनको यूज़ करते हैं, तो उनसे क्या होता है, और उनको बहुत ज़ोर से रब करते हैं skin पे, तो उससे क्या होता है कि हमारी skin की जो लोअर लेवल भी होती है ना, जो प्रोटेक्टिव लेयर होती है हमारे skin की, वो भी डैमेज हो जाती है, हमारी skin की थिनिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। तो हमको बहुत ज़्यादा भी एक्सफोलिएट नहीं करना है। और साथ ही साथ कई लोग गलती ये करते हैं कि वो कभी भी एक्सफोलिएट नहीं करते, तो वो भी ज़रूरी है, क्योंकि जब तक डेड लेयर रिमूव नहीं होगी तब तक जो हमारी skin है वो हेल्दी अपीयर नहीं होगी, क्योंकि डेड लेयर की वजह से जो हमारे अंदर की लेयर के जो सेल्स हैं वो प्रॉपरली ब्रीथ नहीं कर पाएंगे। तो जितने भी डर्माटोलॉजिस्ट्स हैं ना, वो सब ये रिकमेंड करते हैं कि जो केमिकल एक्सफोलिएटर्स होते हैं A H A B H A based, वो हमारे skin पे फिजिकल वाले एक्सफोलिएटर के कंपैरेटिवली ज़्यादा जेंटल होते हैं और ज़्यादा सेफ होते हैं। तो इसलिए हमको ना फिजिकल की जगह केमिकल बेस्ड जो होते हैं एक्सफोलिएंट्स वो यूज़ करने चाहिए। और सुनकर हमें लगता है कि केमिकल बेस्ड एक्सफोलिएंट होंगे, पता नहीं क्या क्या करना होगा हमें अपनी skin पे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। सुनने में ऐसा लगता है। मेरे पास भी एक है, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक शेयर कर दूंगी। तो उसमें होता कुछ नहीं है, वो सीरम टाइप ही होते हैं जिनको कि हमें अपने skin पे लगाना होता है। फिफ्टीन मिनट्स के बाद हम उनको वॉश कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि skin बहुत एकदम से जो अपर लेयर होती है वो अपने आप क्लीन हो जाती है, skin की जो डैमेज लेयर होती है। और साथ ही साथ कुछ एक्सफोलिएंट्स टोनर बेस्ड में भी आते हैं जो कि हम डेली भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप बहुत ज़्यादा बाहर नहीं जाते हो पॉल्यूशन में या डेली मेकअप नहीं करते हो, तो रिकमेंडेड यही होता है कि आप वीक में एक से दो बार ही अपनी skin को एक्सफोलिएट करो, ना तो ओवर एक्सफोलिएट करो, ना ही बिल्कुल एक्सफोलिएट ना करने वाली गलती करो। और साथ ही साथ हमें इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि जब भी हम एक्सफोलिएट करें तो हम उसको इवनिंग के बाद ही करें, यानी कि सनसेट होने के बाद करें। क्योंकि जब हम अपनी skin को एक्सफोलिएट करते हैं ना, तो जो नई नई फ्रेश फ्रेश skin अपेयर होती है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, इसलिए सनलाइट की वजह से, सनरेज की वजह से उसके डैमेज होने के जो चांसेस होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए हमको हमेशा शाम या रात के टाइम skin को एक्सफोलिएट करना चाहिए, दिन के टाइम बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और एक्सफोलिएट करने के बाद हमें बाहर निकलना भी अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट skin care हैबिट जो कि हमारी skin को नुकसान पहुंचाती है वो ये होती है कि मॉइस्चराइज ना करना skin को। देखो, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है और जैसे जैसे बाहर का टेम्परेचर डाउन होता है ना, वैसे वैसे हमारे skin का मॉइस्चर लेवल जो होता है वो कम होता चला जाता है। जितनी हमारी skin वेल हाइड्रेटेड होगी, वेल मॉइस्चराइज होगी ना, उतना ही जो ageing के साइंस हैं वो डिले होंगे। क्योंकि जो भी ये फाइन लाइन्स एंड रिंकल्स अपीयर होना शुरू होते हैं वो इस वजह से होते हैं जब हमारी skin डिहाइड्रेटेड हो जाती है, जब हमारी skin ज़्यादा ड्राई रहती है। हम उसको जितना मॉइस्चराइज रखेंगे उतना ज़्यादा वो प्लम्प रहेगी, उतना ज़्यादा वो हेल्दी अपीयर होगी। कई बार हमें लगता है कि गर्मियाँ आ गई हैं, गर्मियों में क्या ज़रूरत है हमें मॉइस्चराइज करने की, तो गर्मियाँ आने के बाद क्या होता है कि हम एसी में बैठते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अब एसी की वजह से क्या है कि जो भी टेम्परेचर है वो तो उतना ही डाउन आया हुआ है, जिसकी वजह से हमारी skin ड्राई होती है। या फिर कई लोग क्या करते हैं कि हमारी skin तो ऑयली है, हमारी skin तो ड्राई हो ही नहीं रही है, तो हमें मॉइस्चराइज करने की क्या ज़रूरत है। तो उनको भी उतनी ही ज़रूरत होती है मॉइस्चराइज करने की। बस उनको ये चेक करना है कि उनको लाइट वेट जो लोशन बेस्ड मॉइस्चराइजर्स होते हैं वो यूज़ करने हैं। जिनकी ड्राई skin है उनको हैवी वो क्रीम बेस्ड में भी यूज़ कर सकते हैं मॉइस्चराइज़र। साथ ही साथ हमें जो skin मॉइस्चराइज करनी है ना अपनी, उसमें हमको इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम अपने फेस को वॉश करें तो जितना जल्दी हो सके हम अपने फेस को, अपनी skin को मॉइस्चराइज कर लें, उसको ड्राई होने ही ना दें। हल्की हल्की सी डैम्प जो हो ना हमारी skin, उस पर मॉइस्चराइज करेंगे, उससे मॉइस्चराइजर बेटर तरीके से एब्जॉर्ब हो जाता है हमारे skin में, अदरवाइज वो ऊपर ऊपर की लेयर में ही रह जाता है। नेक्स्ट skin care हैबिट जो मोस्टली लोग फॉलो कर रहे होते हैं और जिसकी वजह से वो जो भी महंगे महंगे भी चाहे skin care प्रोडक्ट्स यूज़ कर ले, लेकिन उनका भी बेनिफिट उनके skin को नहीं मिल रहा होता, वो ये होती है कि राइट ऑर्डर में skin care के प्रोडक्ट्स को अप्लाई ना करना और राइट तरीके से skin के प्रोडक्ट्स को अप्लाई ना करना। हम क्या करते हैं, फटाफट से फेस वॉश किया, दबा दब टोनर लगाया, ये फटाफट क्रीम ली, उसको लगा लिया फेस के ऊपर, सीरम लिया लगाया, जो मिल रहा है सारे प्रोडक्ट्स एकदम से अप्लाई करते हैं और भाग जाते हैं। नहीं भी भागना होता घर में तो भी हमें ये लगता है कि ये तो सबसे टोटली वेस्ट ऑफ टाइम है, हम फटाफट से उसको अप्लाई कर लेते हैं फेस पे सारा। अब उससे क्या होता है, जो भी हम प्रोडक्ट्स अप्लाई कर रहे हैं ना, उनका प्रॉपर बेनिफिट हमारी skin को नहीं मिल पाता, और बेनिफिट नहीं मिल पा रहा होता तो कई बार उसकी वजह से हमारी skin को नुकसान भी हो रहा होता है। सबसे पहला तो ये कि skin care हमको ना आराम आराम से करनी है। जितने हम आराम से करेंगे उतने अच्छे से प्रोडक्ट्स अप्लाई होंगे हमारी skin में, उतने अच्छे से वो एब्जॉर्ब होंगे। एक skin care प्रोडक्ट अप्लाई करने के बाद हमें थोड़ा सा वेट करना है, एटलीस्ट सिक्सटी सेकेंड्स हम वेट करें ताकि वो जो प्रोडक्ट है वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब हो जाए हमारी skin में। उसके बाद हम उसके ऊपर दूसरा प्रोडक्ट अप्लाई करें। तो इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आपको ये सारे ही skin care products अप्लाई करने हैं, लेकिन अगर आप अप्लाई कर रहे हो ये सारे skin care products तो उनका तरीका ये है फेस वॉश करने के बाद पहले आपको टोनर अप्लाई करना होता है। टोनर अप्लाई करने के बाद आपको सीरम अप्लाई करना होता है। सीरम के बाद अंडर आई क्रीम अप्लाई करनी होती है। उसके बाद आता है मॉइस्चराइजर और उसके बाद आता है Sun Block. उसके बाद आते हैं आपके मेकअप के प्रोडक्ट्स। तो Sun Block को एब्जॉर्ब होने के लिए सबसे ज़्यादा टाइम की ज़रूरत होती है, तो इसीलिए कम से कम टेन मिनट्स, अगर आप बहुत ही ज़्यादा जल्दी में होते हो, कम से कम टेन मिनट्स फिर भी हमें वेट कर लेना चाहिए Sun Block लगाने के बाद, बाहर निकलने से पहले या कोई और मेकअप प्रोडक्ट अप्लाई करने से पहले। अगर आप फिर भी डाउट में रहते हो ना, तो आप सिर्फ सिंपली ये चेक कर लो कि जिस भी प्रोडक्ट की जितनी थिन कंसिस्टेंसी है वो उतना पहले आएगा और जितनी थिक कंसिस्टेंसी होती जाएगी वो उतना बाद में आता जाएगा। और साथ ही साथ हमको क्या ध्यान रखना है कि जो भी skin के प्रोडक्ट्स हम यूज़ कर रहे हैं, सीरम यूज़ कर रहे हैं, मॉइस्चराइजर यूज़ कर रहे हैं, वो हमको हमेशा पी साइज यानी थोड़े से ही यूज़ करने होते हैं। ये नहीं कि इतनी सारी क्रीम ली उसको फेस पे पूरा लगा लिया, एक यानी कि मटर के दाने की जितनी लेकर ना हमको उसको डॉट्स में अप्लाई करना है फेस पे, फिर हल्के हल्के फिंगर टिप से उसको फेस पे अप्लाई करना होता है। हमको इस तरीके से अगर हम उसको रब कर लेंगे हैंड्स में फिर अप्लाई करेंगे तो वो सारी की सारी जो क्रीम होगी या मॉइस्चराइजर होगा वो हमारे पाम्स में ही एब्जॉर्ब हो जाएगा और जो प्रोडक्ट है वो हमारी skin पे बहुत मिनिमम सा पहुंचेगा। और जो Sun Block है वो हमको वन रुपी के कॉइन जितना अप्लाई करना होता है, या फिर टू फिंगर्स रूल होता है कि आपको टू फिंगर्स पे लेना है Sun Block और वो Sun Block आपको लेयर अप्लाई करनी है, क्योंकि Sun Block से हमको पूरी एक शील्ड बनानी होती है, उसको लगाने में कोई कंजूसी नहीं करनी होती। लेकिन जो मॉइस्चराइजर और सीरम्स हैं वो हमें थोड़ी क्वांटिटी में लगाने होते हैं। अगर हम ज़्यादा क्वांटिटी में लगाएंगे उनको तो वो हमारी skin को बेनिफिट करने की जगह हमारी skin को डैमेज करना शुरू कर देंगे, क्योंकि वो एक्सेस प्रोडक्ट होगा। और नेक्स्ट skin care habit जिसकी वजह से हमारी skin को नुकसान हो रहा होता है वो होता है कि इस बात पे फोकस करना कि हम जब skin पे जो भी अप्लाई कर रहे हैं या जो भी हम skin पे ट्रीटमेंट लेकर आ रहे हैं वही कंट्रीब्यूट करते हैं हमारी skin की हेल्थ पे। जबकि ऐसा नहीं होता। एटी परसेंट हमारा लाइफस्टाइल कंट्रीब्यूट करेगा और ट्वेंटी परसेंट हम अपनी skin पे क्या अप्लाई कर रहे हैं वो कंट्रीब्यूट करता है हमारी skin की क्वालिटी पे। तो हमारा लाइफस्टाइल ज़रूर हमको इम्प्रूव करके रखना है। जितने हम अंदर से हेल्दी होंगे उतनी हमारी skin बाहर से भी हेल्दी अपेयर होगी। तो हमको six to seven glass of water daily intake करना है ताकि हमारा हाइड्रेशन लेवल मेंटेन रहे। सेवन टू एट आवर्स की स्लीप ज़रूर हमको लेनी है, उसमें हमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। स्ट्रेस जितना हो सके हमें मिनिमम रखना है। हम जितना ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे उतना ही जल्दी हमारा जो ageing का प्रोसेस है skin का वो फास्टन अप हो जाता है, हमारी फाइन लाइन्स अपेयर होनी शुरू हो जाती हैं। तो इसलिए हम डेली थोड़ा टाइम मेडिटेशन के लिए ज़रूर निकालें, थोड़ा सा हम नेचर के साथ टाइम ज़रूर स्पेंड करें और जितना हो सके हम बाहर का प्रोसेस्ड एंड फ्राइड फूड और साथ ही साथ शुगर वाली चीज़ें जो चॉकलेट, मिठाइयाँ, आइसक्रीम है, इनको कम से कम इंटेक करें। हमारी skin नेचुरली हेल्दी होती है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और अगर आपने पहला ही वीडियो आज मेरा देखा था तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारे क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हाईएस्ट सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।